नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका Employments Point में। ITBP Indo Tibet border police ने भर्ती निकाल दी है सब इंस्पेक्टर Overseer की, जिसके लिए मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। Group B non gazetted non ministerial post है ये, और इसके फॉर्म भरने की स्टार्टिंग की डेट है 16 जुलाई, लास्ट डेट है 14 अगस्त। आप 16 जुलाई से लेके 14 अगस्त तक online apply कर पाएंगे आईटीबीपी की वेबसाइट से। वैकेंसी की बात करें तो वैकेंसी एसआई Overseer की आई है 37, जिसमें मेल की वैकेंसी है 32, फीमेल की आई है 5। मेल की जो वैकेंसी है उसमें अनरिजर्व यानी सामान्य की 7 वैकेंसी है, एससी की 5, एसटी की 2, ओबीसी की 15, ईडब्ल्यूएस की 3, 32 वैकेंसी है। वहीं फीमेल की एक वैकेंसी सामान्य की, एक एससी की, 3 आई है ओबीसी की। वेबसाइट है W W W dot recruitment dot I T B police dot N I C dot in. आप इस वेबसाइट से जाके online फॉर्म भर सकते हैं। सैलरी की बात करें तो आपको पैंतीस या चार सौ वाले ग्रेड में शामिल किया जाएगा। इसके अलावा आपको H R A, transport allowance, L T C, medical facility ये सब मिलने वाली है और आपकी स्टार्टिंग सैलरी होगी लगभग पचपन हज़ार रुपये महीने। एलिजिबिलिटी कंडीशंस की बात करें तो आपकी एज लिमिट है 20 से लेकर 25 साल, जो कि फॉर्म भरने की लास्ट डेट को काउंट की जाएगी। एसेंशियल क्वालिफिकेशन है कि आपने टेंथ के बाद सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा कर रखा हो। एज लिमिट के बारे में यहाँ स्पष्ट दिया गया है, 15 अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे से लेके 14 अगस्त 2002 के बीच में जन्मे कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। जहाँ भी वैकेंसी रिजर्व है वहाँ पर S S T O B C को as per rule age relaxation दिया जाएगा। और कितना दिया जाएगा? एस एस टी को 5 साल का, ओ बी सी को 3 साल का रिलैक्सेशन इस भर्ती में दिया जाएगा। फिजिकल स्टैंडर्ड की बात करें तो हाइट मेल के लिए 170 सेंटीमीटर, फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर रखी गई है। मेल कैंडिडेट की चेस्ट कम से कम 80 सेंटीमीटर हो और फुलाने के बाद ये हो जाए 85 सेंटीमीटर। वो कैंडिडेट जो हिली एरिया वाले हैं जैसे गढ़वाली, कुमाऊनी, गोरखा, डोगरा, मराठा, इसके अलावा सिक्किम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, त्रिपुरा, मिजोरम, मेघालय, असम, हिमाचल प्रदेश, कश्मीर और लद्दाख, यहाँ के रहने वाले मेल कैंडिडेट के लिए हाइट है एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, फीमेल की 155 सेंटीमीटर। चेस्ट में मेल को रिलैक्सेशन नहीं है। जो शेड्यूल ट्राइब वाले कैंडिडेट हैं, एसटी वाले हैं, उनके लिए हाइट है एक सौ बासठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर मेल की, 150 सेंटीमीटर फीमेल की। चेस्ट में 3 सेंटीमीटर की छूट दी गई है। वेट आपका हाइट और एज के अकॉर्डिंग होना अनिवार्य है। मेडिकल स्टैंडर्ड की बात करें तो better eye N six, worse eye N nine allow है नियर विजन में। वहीं डिस्टेंट विजन बेटर आई छः बाई छः, वर्स आई छः बाई नौ तक अलाउ किया गया है। विजुअल करेक्शन किसी भी तरीके का मान्य नहीं है, यानी अगर आप चश्मा लगाते हैं तब भी मान्य नहीं है। बेटर आई वर्स आई का कॉन्सेप्ट क्या होता है हम आपको बता देते हैं। जिस हाथ से आप काम करते हैं, यहाँ दिया गया है in a right handed person the right eye is better eye. और लेफ्ट हैंड पर्सन के केस में लेफ्ट आई उसकी बेटर आई है तो बेटर आई हमेशा छः बाई छः होनी चाहिए। यानी अगर आप सीधे हाथ से काम करते हैं तो आपकी सीधी आंख छः बाई छः, दूसरी छः बाई नौ तक अलाउ है। इसी तरीके से अगर आप बाएं हाथ से काम करते हैं लेफ्ट हैंड से तो आपकी लेफ्ट आई छः बाई छः होना अनिवार्य है। कलर विजन टेस्ट होगा आपका सी पी थर्ड बाई इशिहारा पर। जो कलर ब्लाइंड पर्सन है वो एलिजिबल नहीं है। आपके नॉक नी ना हो, फ्लैट फुट ना हो, वेरिकोज वीन्स ना हो और आंखों में भेंगापन नहीं होना चाहिए। आपकी मेंटल और बॉडी हेल्थ एकदम फिट होनी चाहिए। टैटू की बात करें तो टैटू हाथ के अंदर की साइड में अलाउ है और ये पर्टिकुलर पार्ट का एक बाई फोर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इस संबंध में I T B का निर्णय ही सर्वमान्य होगा। फॉर्म आपके भरे जाएंगे recruitment dot I T B police dot N I C dot in website से। फीस रखी गई है दो सौ रुपये और ये सिर्फ सामान्य O B C E W S के मेल कैंडिडेट को देनी है। एस एस टी फीमेल को कोई भी फी पे नहीं करनी है। बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की। सिलेक्शन में पहले आपके एडमिट कार्ड इश्यू होंगे, उसके बाद कैंडिडेट को पीईटी पीएसटी के लिए बुलाया जाएगा। तो पहले फेज में होगा आपका पीईटी, इसमें मेल कैंडिडेट को 100 मीटर दौड़ना होगा 16 सेकंड में, फिर 1600 मीटर दौड़ना होगा सात मिनट तीस सेकंड में। फीमेल कैंडिडेट 100 मीटर दौड़ेंगी 18 सेकंड में, 800 मीटर दौड़ेंगी चार मिनट पैंतालीस सेकंड में। इसमें अगर आप क्वालिफाई हो जाते हैं तब आपको फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। आपकी नापतोल होगी, इसमें पास हो जाने के बाद आपका होगा रिटन एग्जाम। रिटन एग्जाम जो होगा वो 200 नंबर का रहेगा। इसमें 160 नंबर की आपकी जनरल इंजीनियरिंग और स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग आएगी, यानी सिविल इंजीनियरिंग का 160 नंबर का क्वेश्चन पेपर रहेगा। वहीं 40 नंबर होंगे आपके जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग के और अवेयरनेस के। 200 नंबर का आपका पेपर रहेगा, तीन घंटे में करना है, एमसीक्यू बेस्ड ये रहने वाला है। इसकी जो आंसर की है वो आपको वेबसाइट पर बाद में अवेलेबल करा दी जाएगी, जिस पर आप आपत्ति भी कर सकते हैं। इस एग्जाम में आपको अगर आप सामान्य ईडब्ल्यूएस वाले हैं तो 35 percent, S S T O B C हैं तो 33 परसेंट नंबर लाने होंगे। इसके बाद ही आपकी मेरिट तैयार की जाएगी। जो कैंडिडेट इसमें पास हो जाएंगे उनके होंगे फिर ओरिजिनल डॉक्यूमेंट की वेरिफिकेशन। इसमें आपको सारे डॉक्यूमेंट्स लेके आने होंगे। इसमें क्वालिफाई हो जाने के बाद होगा आपका डीएमई यानी डिटेल मेडिकल एग्जामिनेशन। जो कैंडिडेट मेडिकल में फेल हो जाते हैं उनके पास रिव्यू मेडिकल का विकल्प रहेगा। रिव्यू मेडिकल में भी फेल होने पर बाहर कर दिया जाएगा। अगर पास हो जाते हैं तो आपको फिर मेरिट में शामिल किया जाएगा। तो साथियों ये थी जानकारी आईटीबीपी की जो भर्ती आई है एसआई Overseer की, उसके बारे में हमने आपको बताया। वेबसाइट है W W W dot recruitment dot I T B police dot N I C dot in. आप इस वेबसाइट से जाके ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। फॉर्म भरने के बाद उसका प्रिंट आउट निकलवा के अपने पास सुरक्षित रख लें। दो सौ रुपये फीस है सामान्य O B C E W S की, एस एस टी फीमेल की कोई भी फीस नहीं है। क्वालिफिकेशन है कि आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग में, चाहे आपने कहीं से भी किया हो, लेकिन ए आई सी टी द्वारा मान्यता प्राप्त ये होना चाहिए। साथियों मैं उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप नए हमारे चैनल पर तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मिलती है सही जानकारी को सरल भाषा में। धन्यवाद।